Hello everyone, welcome to my YouTube channel summarybooster. आज हम फॉरसाइट सागा क्रॉनिकल के इंटरल्यूड, Awakening और नॉवल To Let को डिस्कस करेंगे। Awakening 1920 में पब्लिश हुआ था। ये द फॉरसाइट सागा का सेकंड इंटरल्यूड है। ये बहुत ही डिलाइटफुल और सेंटिमेंटल है। इसमें यंग जॉलियन और आयरीन के बेटे जॉन फॉरसाइट के कैसी ग्रोथ हो रही है, वो आठ साल का बच्चा कैसे बढ़ रहा है, इस चीज़ को दिखाया गया है। और कैसे वो अपने बड़ों से बहुत प्यार करता है और बड़ों से कैसे उसको बहुत ज़्यादा प्यार मिलता है। बस इतना ही इस इंटरल्यूड में आपको मिलेगा। और जो लास्ट थर्ड नॉवल है फॉरसाइट सागा का To Let, ये 1921 में पब्लिश हुआ था। इसमें जॉन फॉरसाइट अब बड़ा हो चुका है और उसको सोम्स और एनेट की बेटी है फ्लर फॉरसाइट, उससे प्यार हो जाता है। जॉन अपनी माँ आयरीन के साथ एक पिक्चर गैलरी में पिक्चर कलेक्शन देखने जाता है। वहीं पर वो फ्लर फॉरसाइट को पहली बार देखता है और पहली ही नज़र में उसको उससे प्यार हो जाता है। वहीं अब जॉन और फ्लर उन दोनों का अफेयर शुरू हो जाता है। लेकिन जब यंग जॉलियन को सच्चाई पता चलती है कि जॉन फॉरसाइट को फ्लर से प्यार हो चुका है, तो वो डिसाइड करते हैं कि वो अपने बेटे को सारी सच्चाई बता देंगे। वो एक लेटर लिख करके अपने बेटे को पूरे अपना पारिवारिक सच्चाई बता देते हैं कि कैसे जो आयरीन तुम्हारी माँ है वो सोम्स की कभी वाइफ हुआ करती थी। अब पूरी चीज़ें समझने के बाद से जॉन फॉरसाइट डिसाइड करता है कि वो फ्लर को छोड़ देगा और वो फाइनली फ्लर को छोड़ करके अपनी माँ आयरीन के साथ कनाडा चले जाता है। ओके, कनाडा जाने से पहले यंग जॉलियन की डेथ भी हो जाती है और वहीं फ्लर की शादी माइकल मॉन्ट से हो जाती है। तो इस तरीके से ये थर्ड नॉवल To Let यहीं पे ख़त्म होता है। तो हम next chronicle a modern comedy को डिस्कस करेंगे। जो भी यूपीटीजीटी की तैयारी कर रहा है, पीजीटी की तैयारी कर रहा है, आप अपने फ्रेंड्स के साथ इस चैनल को शेयर कीजिए और बाकी मैं वीडियोस अपलोड करती रहूँगी। Thanks for watching.